12th class के board exam में above 90 score करना है हर subject में सुनने में मुश्किल लगता है लेकिन ये हर बच्चे की चाहत होती है जब वो 12th के exam दे रहा होता है कि काश यार मेरे नबर से उपर आ जाए ये बहुत easy है सच बताऊं तो सिरफ 5 tips हैं ये करने के लिए जो इस वीडियो में आपको पता चलेंगे tip number one go through the entire syllabus prepare as per the weightage distribution बच्चे syllabus आधा करके जाते हैं सबसे पहले तो कम करते हैं क्यार चलो जितना पढ़ रहे हैं पास उनलाइक पढ़ जाएंगे फिर तो 90 आने ही नहीं आपके आपका entire syllabus आपने पढ़ना है अपनी teacher से पूछ लो CBSE की website पर देख लो कि कौन से chapter कितने marks का आता है उस हिसाब से prepare करो कि अगर एक chapter 10 marks का आ रहे हैं तो उसको ज्यादा ध्यान दो उसके उपर बजाए उस chapter के जो 5 marks का है उस पर double ध्यान दो 10 marks वाले पर क्योंकि जब तक आपने entire syllabus नहीं पढ़ा होगा at least once आप 90 से उपर ला ही नहीं सकते हैं आपको latest exam का pattern बता होना चाहिए marking scheme, weightage distribution और trend trendy topic क्या है जैसे English में letters में क्या-क्या topic आ सकते हैं आजकल क्या-क्या चल रहा है what is the current affair ये सब उसे साब से prepare करो and बच्चे जो सबसे बड़ी गलती करते हैं अच्छा मैं मैंने इनने R.S. अगरवाल ले लिये मैंने R.D. शर्मा ले लिये मैं उससे practice कर रहा हूँ मोटी book में रोज solve कर रहा हूँ भाई, R.S. अगरवाल कर ले तू अलगला subjects में तू R.D. शर्मा कर ले कार होती है कौन पढ़े हम तो वही आए reference book पढ़ेंगे R.D. शर्मा पढ़ेंगे उसी को चाटने में लगे रहते हैं NCRT पढ़नी नहीं तुम ले आओ जादा marks कोई बात नहीं लेकिन NCRT के बिना this isn't the way you have to do it क्योंकि questions उसमें से आएंगे and concept वही है NCRT तुम पढ़ो मत बाहर की books तुम पचास ले आओ 10-15 books ले आते हैं लोग बाहर की मोटी-मोटी वो पढ़ते हैं पूरा साल फिर इनका दिमाग खराब होता है फिर ये coaching में जाते हैं 8-8 गंटे अपना सर खपाते हैं ऐसे बच्चे ना बने ये बच्चे इडियट्स होते हैं टिप नमबर टू प्रॉपर प्लानिंग और टाइम मैनेजमेंट अर अमस्ट कहते हैं यार जब तक आप अच्छे से प्लान ना बनाओ किसी चीज़ का तो उसे करना बहुत इनेफिशेंट और डिफिकल्ट हो जाता है प्लानिंग is very important टाइम मैनेजमेंट भी उतनी ही इंपॉर्टन है पूरा एक शेडियूल बनाओ टाइम टेवल बनाओ कि भाई मैने महीने में इतने दिन ये पढ़ना है ये चैप्टर इतनी बार करना है और उसमें से क्या-क्या टॉपिक जाधा पढ़ना है फिर टाइम मैनेजमेंट पेपर करोगे तो कौन से सेक्षन को कितना टाइम देना है ये सब चीज़े पहले प्लान करनी पड़ेंगी क्योंकि भाई या ये बोर्ड एक्जाम है इसके मार्क्स पूरी जिन्दगी आपके साथ रहेंगे जब तक आप हो आपके मार्क्स भी आपके साथ ही रहेंगे कि भाई बच्चा बार भी में इतने परसेंट लाया था रिष्टेदारों के फोन आएंगे या कुछ भी है उनको छोड़ो या आप अपनी रिज्यूमे देते हो अपने आप जॉब के लिए जाते हो इंटर्व्यू तो परसेंटेज भी आपके साथ योगी न एक काइंड ओफ आपके इमेज बन जाएगी क्योंकि इंडिया एक ऐसी कंट्री है जहां आपकी परसेंटेज से आपको जच किया जाता है तो जादा तो लानी पड़ेगी न सैडली क्या कर सकते हैं कुछ कर तो सकते हैं नहीं पढ़ सकते हैं सिरफ तो हमें क्या करना है डेली शेडूल बनाना है सारे सब्जेक्स को कवर करना है ठीक है कोई सब्जेक्स छूटना नी चाहिए और पूरा schedule बनाके उससे हमें stick करना है target रखने कि हाँ जी इतने घंटे में यह हम निकल लेना है ताकि हमार पास time बच जाए और पूरे goals रखने चाहिए हमे time utilization नहीं किया तो फिर यही बच्चे होते हैं तीन घंटे के exam में धाई घंटे में इनका आधा paper होता है और last के 15 minute में यह भगाते हैं फिर यह टीडे मारते हैं means writing इनकी गंदी हो जाती है और revision के लिए 0 seconds बचते हैं इनके पास ऐसा नहीं करना है tip number 3 solve previous papers and take mock tests यह एक बहुत बहुत underrated tip है बच्चे इसको ignore करते हैं भूल जाते हैं ऐसे tip जो कोई इतना ध्यान नहीं देता है लो सोचते हैं कौन करें अब पिछले साल के time का है मारे पास हम book क्या कर लेंगे नई पिछले साल के paper उसे pattern पता चलता है कि मान लो third question में हर बार graph का आ रहा था हर साल तो इस बार भी graph का या सकता है हमें idea तो लगा कि third question graph का आएगा उसे आप से काम करेंगे time manage करेंगे और graph वाला ज्यादा practice कर लेंगे क्योंकि हमें पता है रहे थर्ड में तो graph आ रहा है at least idea तो लगेगा mock test दो online इतनी सारी website से अपने किसी friend से काऊ people don't do this anymore तो क्या है high scoring के लिए आपको exam pattern पता होना चाहिए okay paper solve करो पुराने पिछले 10 साल के paper solve कर जो I can guarantee अब 90 से उपल होगे पिछले 10 साल tip number 4 अपनी ताकत और अपनी कमजोरियां पता होनी चाहिए you should know your strengths and weak areas focus on strengthening your weaknesses जो आपकी weakness है उसे अपनी strength मना लो लेकिन अपनी strength को अपनी weakness मत बनने देना उसे कम मत होने देना थोड़ा सा self introspection करो 12th की poem है na Keeping Quiet by Pablo Neruda उसने भी तो उन्होंने भी तो यहीं पोएम में कहा है introspect करो आप क्या कर दो जहां को अपने अंदर जहां देखो क्या आप सभी चीज़ कर रहे हो अपनी strength पहचानो अपनी weakness यार मैं letter बहुत अच्छा लिखता हूँ English का तो पहले मैं letter कर लूँगा best या मैं उसे last में कर लूँगा उसे साब से plan मनाओ कि letter में तो मेरे बहुत अच्छे मांक्सान है या literature मैं खेंच लूँगा बढ़िया या फिर मैं graph के questions बढ़िया करता हूँ या मैं journal ledgers बनाने में expert हूँ तो अपनी जो strengths है वो पहचानो weakness यार मुझसे linear equation नहीं होती calculus में problem है weaknesses पहचानो strategy बनाओ कि weaknesses पे ज़्यादा काम करूँगा strengths पे कम क्योंकि जो आता है उस पे काम करने से अच्छा है जो नहीं आता है उस पे काम करूँ और उसे आते वाले में convert करूँ कि वो भी मुझे आए किसे subject को ignore नहीं करना कुछ और idiots की बात आपको बताता हूँ मेरी class क्या generally भोते हैं अरे English तो बेकार है कौन पढ़े हम तो math, science पढ़ेंगे IIT जेई करेंगे वो ज़्यादा जरूरी है English नहीं पढ़नी English बेकार है फिर ऐसे लोगों की percentage English की वड़े से down होती है ठीक है तो English भी पढ़ो maths भी पढ़ो science भी पढ़ो जो जो आपके subject में सारे पढ़ो किसी को कम मत समझो even physical education को कम मत समझो वो भी percentage को boost up या नीचे गिरा सकता है last tip, tip number 5 tips for students to do well in the board exams last tip में थोड़ी general है कि जब आप paper करो time manage करो sections को देखो कौन सा पहले करना है handwriting साफ रखनी है first page बहुत सुंदर रखना है बागी page भली कम सुंदर हो क्योंकि impression यार first page से ही बढ़ता है examiner पे तो वो आगे भी आपका paper खोशी-खोशी smiling way में चेक करेगा क्योंकि आपको नहीं बता ना paper कौन चेक कर रहे है आपकी class teacher तो है नी या school की तो है नी board exam है कोई भी कर सकता है उसका mood कैसा है वो घर पे अपने पती से या अपनी wife से अपने सासा सुचल लड़के आया you don't know man वो घर पे बरतन तोड़के आया होगा लेकिन आपका paper देखके उसका mood खुश हो जाना चाहिए essay way में paper लिखो कि देखते ही वो मुस्कुराने लगे कि इतनी प्यारी writing आ रहे बच्चे में कुछ तो बात है क्या answer लिखे है सुआद आ गया ऐसा paper करो पूरे question paper को read करो 15 minute जो मिलते है ना उसमे उसमे या तो आप passage के answer mark कर सकते हो रिंग का ख्याल रखो skip मत करो gap छोड़ दो लेकिन एक के बाद कोई दूसरा नी continuation रखो एक pattern रखो and you will do well कोई problem नहीं हुआ नहीं है डरना नहीं है very easy हर को इस से गुजरता है और आप भी गुजरोगे एक time पर and yes last में you have to revise at least thrice तीन बार ही revision करो इतना time रखो की तीन बार ही revise हो जाए अब धाई घंटे में खतम करो कोशिश करो खतम हो जाए आदे घंटे में यूनो बैठो chill करो या दो घंटे चालिस मिनट में खतम करो last में revise करो and finally क्योंकि एक्जाम्स lifelong आपके साथ marks आपके रहेंगे तो अपना best दो 120% दो अपना ठीक है तो इसी के साथ यह 5 tips यहीं सवाप्त होती है उमीद करता हूं मदद मिली होगी well let me know down in the comments below thank you for watching